Hello friends, this is Vijay Raj Pushp and welcome to Learner Eyes by VRP. देखिए, एग्जाम जिस प्रकार से नज़दीक आते जाता रह आ रहा है, उसी प्रकार से सभी छात्रों के अंदर एक होड़ सी मच गई है कि कैसे अंग्रेजी की तैयारी करें। तो मैं चाहता हूं कि आप केवल वीडियो देखें और आपके पास अगर कोई बुक है तो उसे प्रैक्टिस करते जाए, आपको किसी भी प्रकार की समस्या नहीं होगी। क्योंकि अब आपको पता है कि अधिकांश जो क्वेश्चन दिए जा रहे हैं 50% जिसके लिए डबल डबल दिए जा रहे हैं, तो आपको परेशानी भी नहीं होगी। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। बिल्कुल मुफ्त का नंबर इसे कहा जाता है और वो है आज का क्लास जिसका नाम है स्पेलिंग रूल्स। आज हम लोग जानेंगे कि स्पेलिंग रूल्स, देखिए स्पेलिंग का मतलब क्या होता है। स्पेल का मतलब होता है हिज्जे करना, नहीं स्पेल का मतलब क्या होता है, हिज्जे करना, नहीं, और स्पेलिंग का मतलब क्या हो जाएगा, हिज्जे। रूल्स माने नियम। अब स्पेलिंग रूल्स में अंग्रेजी में बड़ी कंफ्यूजन रहती है कि आखिर हम क्या लिखें। जैसे आपको अगर लिखना हो कि आप लिखिए रिसीव और आपको लिखना पड़े इसी तरीके से कुछ चीज ऐसा रहे जैसे डाइट लिखना है, तो ये जो है से सबसे ज्यादा इसमें कंफ्यूजन आई ई और ई आई के अंतर्गत आते हैं कि आखिर कैसे हम करें, क्या लिखें। कभी-कभी यहाँ पे रिसीव में देखते हैं वहां पे ऑप्शन तो कंफ्यूजन हो जाता है कि आई ई होगा कि ई आई होगा। तो आज हम लोग जानेंगे कैसे इसके रूल के सही कर सकते हैं। तो सबसे पहले इसमें क्वेश्चन दो तरीके के आते हैं। एक रहेगा find out the incorrect words, incorrect words या इनकरेक्ट स्पेलिंग्स वर्ड, और दूसरा रहता है करेक्ट वर्ड्स को आपको पहचानना। तो ध्यान रखिएगा दो तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे मैं एक एग्जांपल के थ्रू आपको बताने का प्रयास करूंगा। जैसे मेरे पास एक वर्ड है, जैसे आपको क्या करना है, यहां पे लिखना है फाइंड करेक्ट वन, इसमें से कौन सा करेक्ट है उसको आपको पता लगाना है, ठीक है। फाइंड करेक्ट वर्ड्स आपको ऑप्शन इस तरीके से देगा, चार ऑप्शन लिखा रहता है। जैसे देखिए लिखा रहेगा सी, ऐसे सिंग लिख दिया, बी में लिख देगा डबल और जी कर दिया, सी में कर देगा आपको एस ई और जी कर दिया, और डी में कर देगा S double E I N G. और आपको इसमें खोजना क्या है, करेक्ट वर्ड खोजना है। तो हम जानते हैं कि एस डबल ई सी माने क्या होता है, देखना, और I N G लगाते हैं तो इस तरीके से लगाते हैं, नहीं तो हमारा करेक्ट वन आंसर कौन हो जाएगा, डी हो जाएगा, यही ना आपका होगा। दूसरा समझिए, कभी-कभी इस तरीके से क्वेश्चन देता है find incorrect words, incorrect words का पता लगे, ऑप्शन देखेगा, जैसे इस तरीके से देगा, कमिंग दे दिया, बी में इस तरीके से लिखा, कमिंग, तीसरा में लिखा C O M double M I N G और चौथा में लिख दिया ऑल, मतलब सब सही है। नहीं, अब गौर करो, कम का स्पेलिंग क्या होता है? सी ओ एम ई, नहीं, और जब इसमें आप I N G add करते हैं तो लास्ट वाला ई जो होता है हटता है तो बन जाता है C O M I N G, coming हो जाता है, जो कि ऑप्शन देख सकते हैं ए है। लेकिन अगर आपने यहाँ पे एक और चीज आ गया एस डब्ल्यू I am का, इसमें आपको खोजना है, लेकिन देखिए हमको खोजना है इनकरेक्ट खोजना है, ये तो आपने करेक्ट खोज दिया, आपने क्या खोज दिया? करेक्ट, तो हमारा सही हो जाएगा कौन? बी और सी, नहीं, जो कि ऑप्शन में इस तरीके से देगा बी प्लस सी, यानी बोथ, ऐसे भी रह सकता है, बोथ इनकरेक्ट है, कौन सा? बी एंड सी, यही ना आपका होगा, तो हमारा आंसर कौन हो जाता? ई हो जाता। ध्यान दीजिएगा एग्जाम में आपको इनकरेक्ट रहे तो आप गलत को खोजेंगे और करेक्ट रहे तो किसको खोजिएगा? सही। यहां पे कंफ्यूज मत होइएगा सवाल में, पांच छह क्वेश्चन रहेगा इससे। अब यहां पे सवाल आता है कि देखिए अब स्विमिंग का सवाल आ गया, आपको इस तरीके से एग्जाम में पूछ दिया, नहीं इस तरीके से दे दिया। अब इसमें से पूछा कि इनकरेक्ट कौन होगा बता दीजिए, तो इनकरेक्ट कौन होगा? स्विमिंग का डबल एम सही होता है, हमको इनकरेक्ट था, ए नंबर मेरा सही हो गया। तो अब मैं आपको सीधे लिए चलता हूं कि कैसे हम लोग इसको जानेंगे कि कौन सा वर्ड कब सही होगा और कब गलत होगा। तो आइए हम लोग रूल्स के माध्यम से जानते हैं आज स्पेलिंग रूल्स, जो कि काफी इंपॉर्टेंट भी है आपके एग्जाम के लिए। तो आपका हेडिंग है स्पेलिंग रूल्स, जिसके तहत जानेंगे हम लोग कैसे देखते ही हम वर्ड को पकड़ सकते हैं कि सही है या गलत है। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का क्लास। और सबसे पहला क्वेश्चन है आपके लिए, कहता है कि कोई भी वर्ब हो, ठीक है, <clears throat> कोई भी वर्ब हो और जिसका अंत कब किस चीज से हो, इंड्स, एंड्स या इंड विद डबल ई, किससे अंत हो? फर्स्ट रूल समझा रहा हूं कि अगर कोई भी वर्ब है और उसका अंत किस वर्ड से हो रहा है, किस लेटर से हो रहा है, तो डबल ई से हो रहा है। और इसमें क्या ऐड करना है आपको, और अगर डबल ई से एंड करे और ऐड करना है आपको इसमें I N G, तो क्या रूल कहता है इसको जानते। तो सिंपल सा एक रूल कहता है, ध्यान रखिएगा, कहता है कि आप अगर डबल ई से कोई हमारा वर्ब अंत हो रहा है और लास्ट में I N G अगर ऐड करना हो तो हम ई को रिमूव नहीं करेंगे, मतलब ई को हटाएंगे नहीं, केवल उसमें क्या जोड़ देंगे, I N G. जैसे एग्जाम्पल हमारा एस डबल ई है, हम इसमें क्या ऐड करना चाहते हैं, I N G, तो हमारा क्या वर्ड बन जाएगा, शींग बन जाएगा, कोई कंफ्यूजन नहीं है। इस तरीके से अगर आपको दे दे फ्ली और इसमें जोड़ना है I N G, तो इसमें क्या लिख दीजिएगा, F L double E I N G, एक नियम तो आप सीख गए कि डबल ई से अगर कोई भी वर्ड आपका अंत होता है तो हम क्या कर देंगे, उसमें सिंपल सा आईएनजी लगा देंगे और ई को हटाएँगे नहीं। दूसरा रूल कहता है कि अगर कोई भी आपका वर्ड एंड विद यानी अंत होता है सिंगल ई से, किससे हो, और इसमें आपको ऐड करना है कौन चीज, आईएनजी को ऐड करना है, तो आप क्या करेंगे इसके लिए? बिल्कुल आसान तरीका है, कुछ नहीं करना है, आप ई को क्या कर दीजिएगा, रिमूव कर दीजिएगा और आईएनजी लगा दीजिएगा। जैसे वाक आपके सामने कुछ ही पल में आएँगे और वह है आपका इस तरीके से सी ओ एम ई, और हमको लगाना क्या है, आईएनजी, तो क्या करेंगे हम ई को ड्रॉप करेंगे और बन जाएगा आईएनजी। कोई दिक्कत? अगर मेरे पास इस तरीके से दिया लाइक और आईएनजी लगाना है, देखिए तो ई को ड्रॉप कर देंगे तो क्या बन जाएगा, L I K I N G. कोई दिक्कत? बिल्कुल आसान तरीका है, छोटी छोटी बात है और आपको बना देगा महान। तो आइए अगला रूल की ओर बढ़ते हैं। ध्यान दीजिएगा, कहता है एक बड़ा इंपॉर्टेंट चीज है कि अगर आप किसी भी वर्ड में दो केस आता है, कहां पे ई आई लगाए और कहां पे आई ई लगाए, बड़ी बेहतरीन रूल है। आप सिंपल सा ध्यान रखना है कि अगर कोई भी वर्ड सी से, सी के जस्ट बगल में यह रहे, सी के जस्ट बगल में रहे, समझ रहे, अगर सी के जस्ट बगल में ये केस आ जाए, कौन आ जाए, ई आई का या आई ई का, तो ज्यादा मत सोचिएगा, सी के जस्ट बगल में ई आई का केस लगा दीजिएगा, आपका आंसर क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा। जैसे हम आपके एग्जाम्पल पेश करते हैं, आपको एग्जाम में इस तरीके से देगा, देखिए आपको इसमें सही गलत पकड़ना पड़ता है, ऑप्शन रहेगा ऐसे ही आर ई और आई ई भी ई, या दे देगा आपको R E C E I V E, ठीक है, ये तो आपका सेम हो जाएगा। यहाँ पे हम यहाँ पे आर आई कर देते हैं। अब यहाँ पे गौर कीजिए कौन सा सही होगा। हमें जहां भी ई आई का केस आए चाहे आई ई का केस आए, हम तुरंत देखेंगे कि उसके बगल में है तो कौन है, यही ना, पहला रूल तो यही कहता है। तो हमने जब देखा कि इसके बगल में तो सी है और सी का रूल कहता है कि सी के जस्ट बगल में कौन आना चाहिए, ई आई आना चाहिए, तो मेरा यह सही हो जाएगा और यह भी सही है, लेकिन यहाँ पे रिसीव में आर आई नहीं होता है, आर ई होता है। कोई दिक्कत है तो बोला जाए। इसी तरीके से आपको डिसीट लिखना है, डी ई सी, और यहाँ पे ऐसे दिया है ऑप्शन और इस एक ऑप्शन आपको ऐसे दिया, तो कौन सही होगा, कुछ नहीं देखना है, ई आई का केस जैसे ही आ जाए और आई ई का, बस देखना कि उसके बगल में सी है या नहीं। अगर है सी तो एक ही आएगा, कौन आएगा, ई आई का केस आएगा, कभी भी आई ई का केस नहीं आएगा। मैं आशा करता हूं कि आपको समझ में आ रहा है, कोई भी दिक्कत हो तो हमें बताने का प्रयास किया जाए। दूसरी बात, अब सवाल आता है कि सर अब सी अगर न रहे, अगर सी न रहे और आई ई और ई आई का केस आए तो क्या करें? अगर सी न रहे, सी अगर है तब तो सिंपल सी बात है ई आई का केस आएगा, और अगर सी ना रहे तो क्या कीजिएगा, बस ज्यादा नहीं सोचना है, क्या लगा देना है, आई ई लगाना है, बस याद रखना है। जैसे आपको एग्जाम्पल दिखाते हैं, जैसे है C H E I F और C H I E F, देख लीजिए, बस ई आई और आई को पकड़ना है। वहां पे, यहाँ पे गौर करते हैं हम लोग, हमने जैसे ही देखा यहाँ पे क्या है, ई आई आई का केस है, बगल वाले को झांका, बगल वाले को झांके तो क्या नजर आया, एच नजर आया। क्या एच सी हो सकता है क्या? जब सी नहीं है तो क्या डालना है हमको, आई डालना है, तो आई का केस कौन हो जाएगा, ये हो जाएगा। इस तरीके से और हो सकता है, अचीव में भी हो सकता है, देख लीजिए अचीव अगर दिया रहे तो आई यहाँ पे रखेगा क्योंकि एच है, कोई दिक्कत बोला जाए। ब्रीफ का केस आ जाए, बी आर ई एफ होगा, यहाँ पे आई होगा, ई आई नहीं होगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पे सी का केस नहीं है। तो कोई समस्या अगर नहीं है तो सबसे पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो आइए, एक बेहतरीन रूल है, कौन सा फाइव रूल होगा? रूल नंबर फाइव कहता है कि कोई भी अगर वर्ड दिया रहा है, ठीक है, और उसका जो लास्ट वर्ड हो वह कंसोनेंट हो, करेक्ट है, लास्ट लेटर जो है उसका, इसका जो लास्ट लेटर हो कैसा हो, कंसोनेंट हो, और इसके जस्ट पहले वाला अगर वॉवेल हो तो इसमें ऐड करने के लिए कुछ भी अगर ऐड करना चाहते हो तो ये लास्ट वाला जो कंसोनेंट है उसको क्या कर देना है, डबल कर देना है। क्या कर देना है, डबल कर देना है। जैसे एग्जांपल से देखें तो ज्यादा अच्छा होगा। मान लीजिए कि मेरे पास है रन लिखा हुआ है, हम चाहते हैं कि इसमें ऐड करें आईएनजी, तो तुम ही बताओ। देखिए यहाँ पे ये कंसोनेंट है, इसके पहले देखिए वोवेल है, अब वोवेल तो जानते ही होंगे पांच होते हैं, ए ई आई ओ यू, यही ना पांच हैं। तो अगर लास्ट में कंसोनेंट हो और उसके जस्ट बगल में क्या हो, वोवेल हो, तो ऐड करने के लिए हम लोग सिंपल क्या करते हैं, लास्ट वाले लेटर को डबल कर देते हैं। अगर इसी रन में आपको मन है ई आर जोड़े तो क्या हो जाएगा, R U double N E R हो जाएगा। नहीं, अगर एक और चीज देखा जाए, अगर मेरे पास है swim, S W I M, हमें चाहते हैं कि इसमें I N G जोड़े तो क्या हो जाएगा, S W I double M I N G हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। इस तरीके से मान लो जो हॉट, हॉट में हमको ई एस टी जोड़ना है तो क्या हो जाएगा, डबल ई टी हो जाएगा, हॉटेस्ट बन जाएगा। अगर हमें बिगिन है, B E G I N, begin शुरू करना और इसमें हमें I N G जोड़ना है तो क्या हो जाएगा, G I double N I N G, beginning हो जाएगा। किसी भी प्रकार की समस्या नहीं आनी चाहिए। समझ में आ गया? बस ध्यान रखिएगा लास्ट में कंसोनेंट और उसके पहले कौन सा लेटर होना चाहिए, वॉवेल लेटर अगर हो, स्क्रीन पे नजर रखिए बच्चे लोग, नहीं तो फिर समझने में क्या हो जाएगी, समस्या आ सकती है। एक्सेप्शन देखिए, अब कहता है एक्सेप्शन का मतलब होता है कि उस रूल का वह पालन नहीं करेगा, करेक्ट है। एक्सेप्शन है मेरे पास कुछ इसको जो पालन नहीं करेगा, जैसे डेबिट, अगर आपको लिखना है डेबिट तो उसका स्पेलिंग होता है D E B I T, ठीक है। इसी तरीके से क्रेडिट और इस तरीके से एडिट। अगर आप इसमें I N G जोड़ेंगे और लास्ट वाले को अगर डबल कर दीजिएगा तो आपका गलत हो जाएगा। तो याद रखिएगा डेबिट, क्रेडिट और एडिट जो है इस रूल का पालन नहीं करेगा, आपको दिमाग में बसाना पड़ेगा, नहीं तो पड़ जाएंगे आप कौन चीज में, मुश्किल में पड़ेंगे। लेकिन एक और समझिए बात को, ठीक है। अब क्या होता है, कभी-कभी आपके साथ कुछ बदमाशी करेगा ये वर्ड। जैसे देखिए यहां पे लास्ट में कंसोनेंट है, लास्ट में वॉवेल भी है। आपने देखा कि चलो भाई नियम तो पालन कर रहा है, आपने देखा आगे देखा ना पीछे देखा, डबल पी लगा दिया, मुस्कुरा दिए, एक नंबर तो आ गया, लेकिन आपको वहां पे दे दी जाएगी जीरो नंबर। क्यों, सुन लीजिए, अगर लास्ट में कंसोनेंट हो लेकिन उसके पहले डबल वॉवेल आ जाए, बस यही पे स्टॉप मार दीजिएगा। अगर आपको यहाँ पे क्या आ जाए, डबल वॉवेल आ जाए, तो बाबू ये रूल पालन नहीं करेगा और सिंपल कहेगा मेरे साथ आईएनजी अगर चाहते हो जोड़ना, मुझे कुछ मत करो, आईएनजी लगाओ और मुस्कुरा के एक नंबर ले लो। तो दूसरी बात एक और देख लिया जाए, जैसे स्लीप है, हम चाहते हैं कि इसमें आईएनजी जोड़े तो क्या हो जाएगा, S L double P I N G, कोई दिक्कत नहीं है। तो सबसे पहले इसे क्या कर लिया जाए, स्क्रीनशॉट ले लिया जाए। नेक्स्ट रूल है, बड़ी आसान रूल है, कहता है कि अगर किसी भी वर्ड के लास्ट में डबल एल लगा, लगा रहे और वह डबल एल वाला किसी और के साथ जुड़ रहा हो तो आप उसमें से एक एल को हटा दीजिएगा। जैसे एग्जाम्पल, रूल नंबर कितना चलेगा बता दिया जाए, सिक्स नंबर रूल है। जैसे आप एक एग्जाम्पल देखिए, जैसे हमें लिखना है स्पून और इसमें जोड़ना है फुल, तो आप क्या करेंगे, स्पून अगर फुल लिख दिए तो ये गलत हो जाएगा, तो सही क्या होगा, इसमें से एक एल को हटा दिया जाए। समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं है। इसी तरीके से अगर हमारे पास है पेन प्लस फुल, तो हम इसको लिखेंगे पेन फुल, इस तरीके से लिखेंगे, डबल एल का प्रयोग नहीं करेंगे। तो ये है डबल एल का रूल, जो कि काफी इसमें भी लोग मिस करते हैं, नहीं। लेकिन एक बात और समझिएगा, कभी-कभी लोग छोटी-छोटी गलतियां भी कर देते हैं।
लास्ट इसका ध्यान दीजिएगा, अगर आपके साथ ऐसा लिखा रहे डब्ल्यू ई डबल एल और सी ओ एम ई, मैंने कहा था कि डबल अगर एल आ जाए तो एक को हम लोग क्या कर देते हैं, कम। ऐसा ही वेलकम आपने देखा होगा, कहीं भी अगर आप स्वागत करते हैं किसी का तो यही वर्ड से स्वागत करते हैं, नहीं वेल कम से आप स्टार्ट करते हैं। तो ये है एक छोटा सा रूल का कंसेप्ट, और आप लोग इसको क्या कर लीजिएगा, देख जाइएगा। तो मैं आशा करता हूं कि आपको वीडियो स्पेलिंग रूल्स का एक छोटा सा वीडियो मैंने डाला, आपको अच्छा लगेगा। अगर आपको पसंद आएगी तो आप नीचे लाइक बटन को प्रेस करके, और आप नए व्यूअर्स हैं तो बेल आइकन को सब्सक्राइब करने करके जरूर प्रेस कर दीजिएगा ऑल पे, जिससे कि वीडियो आपको समय पर मिले जब मैं अपलोड करूं। तो फिर मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, तब तक take care, be enjoy, thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।